अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? तो आज हम बनाएंगे mini pinwheel samosas. बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी बनके ये रेडी होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने एक बाउल ले लिया है। बाउल में हम डालेंगे डेढ़ कप मैदा। फिर इसमें हम डालेंगे एक टेबलस्पून सूजी यानी रवा, हाफ टी स्पून अजवाइन, हाफ टी स्पून नमक, एक टेबलस्पून तेल। अब इन सारे चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर ले। अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालते जाएं और इसे एक टाइट डो की तरह बना ले। तो ये हमारा टाइट वाला डो बन के रेडी हो चुका है। थोड़ा सा अपने हाथ को ऑयल लगाए और इसे अच्छी तरीके से दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से गूंद ले। तो ये हमने अच्छे से गूंद लिया है। अब इसे हम इसी तरीके से रेस्ट पे रख देंगे। तो ये बॉइल्ड एंड मैश्ड पोटैटोस है जिसे उबाल कर मैंने रख लिया था। इसमें हम डालेंगे नमक, हल्दी पाउडर हाफ स्पून, लाल मिर्च पाउडर हाफ स्पून, धनिया पाउडर हाफ स्पून, थोड़ा सा शाहजीरा साबुत या पाउडर भी ले सकते हैं, थोड़ा सा चाट मसाला एक स्पून, सिरका वन स्पून। आप लेमन या फिर आमचूर पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। अब इन सारे चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर ले। इसमें डाल ले थोड़े से मिंट एंड कोरिएंडर लीव्स और अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर ले। तो ये हो गया है रेडी। तो अब हम इसे रख लेंगे साइड में। ये जो आटा हमने गूंद के रखा था उसे एक से दो मिनट के लिए फिर से थोड़ा सा ऑयल लगा के गूंद ले। अब हम इसके छोटे-छोटे से लोई ले लेंगे, पेड़े बना लेंगे छोटे से। उसमें से एक पार्ट लेके मैं उसे राउंड शेप दे दूंगी और इसे आटा डस्ट करके इसे गोल हमें रोटी की तरह, चपाती की तरह बेल लेना है। बड़ा बेल लेना है, ज़्यादा पतला या ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है। अच्छे से बेल ले।
तो ये अच्छे तरीके से बेल लिया है मैंने। अब हम इसमें डालेंगे वो आलू की फिलिंग जो हमने बना के रखी है। इसे हमें पूरे आलू को अच्छे से फिल कर लेना है। बारीक लेयर से हमें सारे चपाती में डाल लेना है। बहुत ही बढ़िया बनके रेडी होता है ये। तो ये देखिए इस तरीके से इसे फोल्ड कर ले। जितना हम बड़ा, बड़ी चपाती बनाएंगे उतने ही बड़े हमारे pinwheel samosas बनके रेडी होंगे। ये मिनी बता रही हूँ तो इसीलिए मैं छोटा बना रही हूँ। अच्छे से सारा फोल्ड कर ले। अब ये साइड्स जो है ना, इसे अंदर मोड़ दे, दोनों साइड से मोड़ ले। आप एक नाइफ की हेल्प से कट कर ले। हमें अच्छे हल्के हाथों से अच्छी वाली नाइफ से कट करना है ताकि हमारा शेप जो है ख़राब ना हो। बहुत ही हल्के हाथों से सारे कट कर ले। तो एक लेके बताऊंगी मैं आपको। तो ये देखिए, ये देखिए कितने परफेक्ट और कितने अच्छे बन के रेडी हुए सारे। इसी तरीके से हम कर लेंगे रेडी और इसके बाद में इसे हम फ्राई करेंगे। अगर आपको शेप सही ना लगे तो मैं बता रही हूँ वैसा करें। ये मैंने ऑयल रख दिया है गरम होने के लिए। बहुत ही अच्छे से गरम हो चुका है ऑयल। अब ये है स्लर्प, जिसमें मैदे में मैंने तीन टेबलस्पून मैदे में हाफ ग्लास मैंने पानी डाल दिया है। ज़्यादा गाढ़ा या ज़्यादा पतला नहीं रखना, उसे मीडियम रखे। और अब ये एक हमारा जो समोसा है इसमें डाल के अच्छी तरीके से कोट कर लें और उसे हमें गरम तेल में डाल देना है। एक और बताती हूँ, एक pinwheel samosa ले ले, इसको अच्छी तरीके से कोट कर लें और इसे उठाकर फिर से हमें इसे ऑयल में डाल देना है। सारे इसी तरीके से रेडी कर ले। तो ये मैंने इसमें डाल दिया है। अब गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसे इसी तरीके से फ्राई करते रहना है। तो ये देखिए ये फ्राई हो चुके हैं, मैं आपको बताऊंगी। ये देखिए गोल्डन ब्राउन ये अच्छे से रेडी हो चुके हैं। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। तो ये मैंने इसे निकाल दिया है। बहुत ही बढ़िया वाले बनके ये रेडी हुए। सारे ऐसे ही रेडी कर लेंगे।
तो ये हमारे mini pinwheel samosas बनके रेडी हैं। बहुत ही बढ़िया ये बने हैं, ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी भी बने हैं, ये बहुत ही टेस्टी भी बनते हैं। गर्मा गर्म समोसास रेडी हैं। तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए, आप सबको बहुत अच्छी लगेंगी क्योंकि एक यूनिक स्टाइल में हम अच्छे समोसे बना सकते हैं, बहुत ही बढ़िया बन के रेडी हो सकते हैं। इसे केचप के साथ लीजिए और भी अच्छा लगेगा। तो अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगने लगे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, लाइक शेयर कमेंट भी ज़रूर कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।